Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the Scheduled Caste and Scheduled Tribe Prevention of Atrocities Act 1989 आगे जो है, ठीक है। तो अब देखिए क्या है यहाँ पे, अभी तक हमने जो चैप्टर पढ़ा है, समझा है, लास्ट वीडियो लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि किस तरह से, अ, जो मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज हैं, ठीक है, वो जब अपने मार्जिनलाइजेशन को कन्फ्रंट करते हैं तो लॉज उनकी काफी मदद करते हैं। रतनाम की कहानी से आपने देखा, समझा था कि कैसे रतनाम ने अपने प्रोटेक्शन के लिए इस लॉ का यूज किया था। अब लॉ है क्या, किन बारों में, अ, किन चीजों के बारे में बात करता है लॉ, वो सारी चीजें हम आपको बताने वाले हैं। It was framed in 1989, इसीलिए उसके आगे 1989 होता है, ठीक है। अब सवाल यह आता है क्यों फ्रेम किया गया था, तो समझो, जैसे हमने देखा कि रतनाम ने उस लॉ की मदद से अपने आप को बचा लिया ना, तो बचा क्यों पाया वो, क्योंकि वो लॉ था। तो वो लॉ की जो डिमांड थी वो कहीं ना कहीं उन्हीं सिचुएशन, उन्हीं सर्कमस्टांसेस में बनी है जहां पे मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज बहुत कुछ सफर कर रही थी। तो demands made by Dalit and other that the government must take seriously the ill treatment and humiliation Dalits and tribal groups face in everyday sense, ठीक है। दलित्स और जो ट्राइबल ग्रुप्स थे, तो जो वो इल ट्रीटमेंट फेस कर रहे थे, उस इल ट्रीटमेंट को प्रॉपरली रिकॉग्नाइज किया जाना चाहिए। किसके द्वारा प्रॉपरली रिकॉग्नाइज किया जाना चाहिए? गवर्नमेंट के द्वारा। और बहुत सारे दलित और दूसरे मार्जिनलाइज ग्रुप इस चीज के लिए आवाज उठाने लगे थे, इस चीज की डिमांड करने लगे थे, ठीक है। तो अब जब इस लोगों ने डिमांड करना स्टार्ट कर दी तो एक बैकग्राउंड बन गया किस चीज के लिए, इस लॉ के लिए एक पीछे क्या कह सकते हैं कि, अ, इस लॉ के लिए एक, अ, एक ग्राउंड रेडी हो गया कि हाँ लॉ तो लेके मानेंगे, ठीक है। तो ड्यूरिंग नाइनटीज, अ, नाइनटीन सेवेंटीज एंड नाइनटीन एटीज ये प्रोटेस्ट और बढ़ता चला गया। तो आप 89 में लॉ बना, तो मतलब इसका जो बैकग्राउंड क्रिएट हो रहा था नाइनटीन सेवेंटीज एटीज से ही, अ, संघर्ष चलते आ रहा है लॉ के लिए। तो फिर क्या होता है, during nineteen seventies and nineteen eighties number of assertive Dalit group came into being and asserted their rights, ठीक है। तो बहुत सारे परेशान पीड़ित जो ग्रुप्स थे तो वो लोग एक साथ इकट्ठे हुए, वो थोड़ा सा उनके पास में जैसे जब स्ट्रेंथ लाइज इन यूनिटी, ये सुना है आपने कि संगठन में शक्ति होती है, तो जब सारे लोग एक साथ आए तो उन्होंने अपनी डिमांड को, ये जो डिमांड थी उसे और क्या किया और, अ, म-, मजबूती से रखना स्टार्ट किया। किसके सामने? गवर्नमेंट के सामने कि हमें ये लॉस चाहिए, ठीक है, क्योंकि हमारे साथ में जो इल ट्रीटमेंट हो रहा है वो क्या है, वो एक तरह से इनह्यूमन है ना, आप अमानव, अ, अमानवता के साथ में हमारे साथ ऐसा व्यवहार कर रहे हैं और वो गलत है, उस जो ऐसा कर रहा है उसे पनिशमेंट मिलना चाहिए। तो जब लोगों ने प्रोटेस्ट करना स्टार्ट किया तो, अ, क्या होता है, अ, प्रोटेस्ट करना भी स्टार्ट किया, गवर्नमेंट से डिमांड भी कर रहे थे, साथ ही साथ में देखो रतनाम के केस में आपने क्या देखा, क्या सीखा रतनाम के केस से? आपने सिंपल सी चीजें देखी कि रतनाम के पापा, रतनाम के दादा उस चीज को परफॉर्म करते हुए आ रहे थे, तो रतनाम, आ, कोई ऐसा लगा कि वो कर रहे हैं लेकिन मैं नहीं करूंगा, क्यों? क्योंकि रतनाम पढ़ा लिखा थोड़ा सा समझा चीजों को, ठीक है। अब क्या हो रहा था कि ये जो ग्रुप्स डिमांड करने लगे थे उनके राइट्स के, ऐसा इल ट्रीटमेंट हम नहीं सहन करेंगे, तो उन्होंने डिमांड करना गवर्नमेंट से स्टार्ट किया, साथ ही साथ में जो चली आ रही थी प्रथाएं उन्हें बंद कर दिया। तो they refused to perform their So called caste duties and insisted of being treated equally. तो उन्होंने बोल दिया हम दलित हैं, लोअर कास्ट को बिलोंग करते हैं, मार्जिनलाइज्ड ग्रुप को बिलोंग करते हैं अगर, तो इसका मतलब ये नहीं कि हमारे साथ में इल ट्रीटमेंट होता ही रहेगा, हमारे साथ में अत्याचार होते ही रहेंगे। उन लोगों ने क्या करना स्टार्ट कर दिया, अपोज करना स्टार्ट कर दिया। उन्होंने बोल दिया कि हम हमारी जो सो कॉल्ड कास्ट ड्यूटीज है, कास्ट ड्यूटीज जैसे बोल दिया कि अब एक एग्जांपल देते हैं कि हम देखते हैं कि एक ग्रुप को अनटचेबल कंसीडर किया जाता है और जो लेदर वर्कर्स होते हैं तो उनका काम क्या होगा कि अगर किसी भी गांव में किसी भी एनिमल की डेथ हो जाती है तो उसको स्किन ऑफ करना, ठीक है, उसकी चमड़ी निकालना तो और उससे लेदर बनाना, ये काम उसका रहेगा एक अनटचेबल का। तो अब क्या होगा, उसने बोल दिया कि मेरी कोई कास्ट ड्यूटी मैंने रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ली है, अगर मान लो मेरे पास कुछ कमाने को नहीं है तो मैं करूंगा भी अगर मेरी इच्छा होगी तो, नहीं तो मैं करूं या ना करूं, वो जानवर है, वो जानवर की डेथ हुई है, वो अपने हिसाब से डिकम्पोज हो जाएगा एनवायरमेंट में, ठीक है, मैंने कोई जिम्मा थोड़ी ना लिया है। तो इस तरह से क्या होने लगा कि जो असर्टिव ग्रुप्स थे उन लोगों ने डिमांड करना स्टार्ट कर दिया और डिमांड के साथ साथ में क्या करना, कन्फ्रंट करना, सामना करना स्टार्ट कर दिया किस चीज का, उन उन सारी बातों का जहां पे उन, वो मार्जिनलाइजेशन फेस करते थे, ठीक है। तो therefore Dalit groups demanded new laws that would list the various sort of violence against Dalit and prescribe stringent punishment for those who indulged in them, ठीक है। तो अब दलित ग्रुप क्या करने लगे, ये सारी चीजों पे आपको ध्यान देना है कि दलित ग्रुप्स ने ये डिमांड करना स्टार्ट कर दिया कि जो हमारे अगेंस्ट में इस तरह के डिस्क्रिमिनेशन करता है उन्हें पनिशमेंट मिले, और अपनी कास्ट ड्यूटीज को उन्होंने चूल्हे में डाल दिया, बोल दिया कि हम अब परफॉर्म नहीं करेंगे, ठीक है, आपने बंदी नहीं बनाया हमें एक तरह से। फिर क्या होता है आगे देखो क्या है, तो अब इस एक्ट को पास किया गया, गवर्नमेंट ने भी देख लिया भैया प्रेशर बढ़ रहा है बहुत ज्यादा, तो गवर्नमेंट ने इस एक्ट को पास किया। अब इस एक्ट के सिग्निफिकेंस क्या है, क्या फायदा रहा ग्राउंड लेवल पे, क्या फायदा रहा, तो the act distinguish several levels of crime. देखो प्रोटेक्शन तो दिया ही दिया गवर्नमेंट ने इस एक्ट के चलते, the scheduled caste and scheduled tribe prevention of atrocity act जो है, तो इस एक्ट के चलते प्रोटेक्शन तो मिला ही मिला है, प्रोटेक्शन के साथ साथ गवर्नमेंट ने लॉ रिकॉग्नाइज भी किया कि अच्छा ये हो रहा है आपके साथ में। गवर्नमेंट ने इंटेंसिटी ऑफ क्राइम को क्या किया, आइडेंटिफाई किया कि ये ये सारी चीजें क्राइम के दायरे में आ जाएगी। तो गवर्नमेंट ने क्या क्या किया, मोड ऑफ ह्यूमिलिएशन को सबसे पहले आइडेंटिफाई किया। दलित बोल रहे थे कि हमारे साथ क्या होता है, इनह्यूमन बिहेवियर होता है, ठीक है, हमारा ह्यूमिलिएशन होता है, हमें क्या किया जाता है, प्रताड़ित किया जाता है, हमारी जो एज ए ह्यूमन बीइंग जो नहीं किया जाना चाहिए हमारे साथ वो किया जाता है। तो गवर्नमेंट ने बोला कि हाँ ऐसा ऐसा किया जाता है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो गवर्नमेंट ने रिकॉग्नाइज किया कि इस तरह से ह्यूमिलिएशन तो होना ही नहीं चाहिए, ठीक है, बहुत physically horrific and morally reprehensible, ठीक है। तो मॉरली रेप्रीहेंसिबल मतलब क्या, जिसकी निंदा की जा सकती हो, जो बहुत गलत हो नैतिक रूप से, जिसे हम कह सकते हैं कि यार ये तो बहुत गलत है, जैसे चोरी करना क्या है, गलत है ना, तो वो। और फिजिकली हॉरिबल क्या है कि मतलब फिजिकली आप किसी को क्या कर रहे हो, किसी का पूरा चेहरा काला कर दे रहे हो, किसी को क्या कर रहे हो आप फिजिकली पीट रहे हो, आठ दस लोग मिलकर दो लोगों को पीट रहे हो, तो ये फिजिकली हॉरिबल है, बहुत डरावना होता है। तो इस तरह के सारे ह्यूमिलिएशंस को क्या किया, अपोज किया। किसने इस तरह के सारे ह्यूमिलिएशंस को अपोज किया और आइडेंटिफाई किया गवर्नमेंट ने इस लॉ में, ठीक है। तो देखो क्या है, तो force मतलब ये कुछ नहीं होना चाहिए। Nobody should force a member of scheduled caste and scheduled tribe to drink or eat any inedible inedible or obnoxious substance, ठीक है। ऑब्नॉक्शियस मतलब क्या होता है, बहुत जो घिनौना होता है ना किसी भी चीज का। जैसे मान लो क्या है, अ, ऐसे इंस्टांसेस हुए हैं, मैं आपको बता रहा हूँ, ये प्रैक्टिकल इंस्टांसेस है कि लोगों के ऊपर यूरिन किया गया, उन्हें, अ, जो Scheduled Caste के लोग थे तो उन्हें फोर्स किया गया टू ड्रिंक यूरिन, ठीक है। अब ये क्या है, ये ऐसी चीजें विच आर नॉट एडिबल, कोई खाता है क्या, ठीक है। तो और ऑब्नॉक्शियस से बहुत, अ, घिनौना होता है ना ये, तो अगर ऐसा आप करते हैं तो आपको पनिशमेंट मिलेगी। इस लॉ में ये आइडेंटिफाई किया गया कि इस तरह से कुछ नहीं होना चाहिए। फिर क्या है, forcibly removes clothes from the person or member of a scheduled caste or scheduled tribe और parades them or her naked or with painted face on or body or commits any similar act which is derogatory to human dignity। ये शब्द डाल दिया, मतलब क्या है कि बहुत ब्रॉड डायमेंशन दे दिया कि जो ह्यूमन डिग्निटी के टुवर्ड्स डेरोगेटरी होगा, जो, अ, कहीं ना कहीं हर आदमी का अपना सम्मान होता है ना। आप सम्मान कैसे होता है कि किसी किसी ने मान लो जैसे कि एग्जांपल देना, किसी ने अच्छे कपड़े पहने, आप उनके कपड़ों पे इंक भी डाल दोगे तो क्या होगा, उनको अपने सम, उनके सम्मान को ठेस पहुंच जाएगी। और यहाँ क्या हो रहा था, तो रूरल एरियाज में ऐसा होता है कि Scheduled Caste या शेड्यूल ट्राइब के लोगों को क्या किया जाता है, अ, उनका फेस पेंट कर दिया जाता है, उनके कपड़े फोर्सफुली उतरवा दिए जाते हैं, ठीक है, कपड़े उतरवा के उनको गांव में घुमाया जाता है। तो इस तरह के आप सोचो कितने इनह्यूमन एक्ट्स जो परफॉर्म किए जाते हैं, ठीक है, जो कि उनकी डिग्निटी को, उनकी आत्मा को अंदर से तोड़ देते होंगे। तो इन सारी चीजों को क्या कर दिया, बैन कर दिया एक तरह से, और बोल दिया अगर किसी ने किया तो सोच लेना पुलिस बहुत डंडे मारने वाली है, ठीक है। ये हो गया। आगे क्या है, अ, इस लॉ के अंदर government have listed actions that disposes Dalit, Dalits and Adivasi, ठीक है। तो डिस्पोजेसेस मतलब क्या होता है कि दलित्स और आदिवासी को इन सारे अधिकारों से आप वंचित नहीं कर सकते, उनको डिस्प्लेस नहीं कर सकते, या फिर उनके साथ में ये पोजीशन उनके फिक्स है, यहां से उन्हें आपको हिलाना नहीं है, ठीक है। तो क्या position, actions which deprive them of their meagre resources for which, for which force them into performing slave labour. तो अब क्या होता है कि कुछ एक्शंस ऐसे होते हैं, कुछ लैंडलॉर्ड्स वगैरह, तो वो क्या करते हैं कि जो दलित और आदिवासी होते हैं उनकी जो मीगर इनकम की जो, uh, कह सकते हैं जमीन हो गई अब उनकी छोटी सी, ठीक है, तो उनकी लाइवलीहुड के लिए वो सोर्स ऑफ मीगर इनकम है, एकमात्र जो छोटा सा कुछ कमा रहे हैं खा रहे हैं वो उनका काम चल रहा है। अब आप आदिवासियों के जंगलों पे जाके कब्जा कर लोगे, Scheduled Caste के लोगों से अगर जमीन छुड़ा लोगे, तो आप उनकी सोर्स ऑफ लाइवलीहुड को क्या कर रहे हो, उनसे छुड़ा ले रहे हो, ठीक है, तो ये गलत है, ठीक है। और which force them into performing, force them into performing slave labour, और उनसे फिर क्या करवा रहे हो, लेबर की तरह काम करवा रहे हो, तो ये सरासर गलत है और इस चीज के अगेंस्ट में उन्होंने आवाज उठाई। फिर क्या है, the act have the provision to punish those who wrongfully occupies or cultivates any land owned by or allotted to a member of scheduled caste or scheduled tribe or gets the land allotted to him transferred, ठीक है। आप जैसे डिस्पोजेस मतलब वही है कि आप उनको उनकी पोजीशन से नहीं हटा सकते हो। आप किसी दलित के पास में, किसी ट्राइब के पास में अगर जमीन है तो आप क्या है फोर्सफुली उनसे जमीन खरीद नहीं सकते हो, बेच नहीं सकते हो। इस तरह का लॉ, लॉ रिकॉग्नाइज करता है कि ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो schedule caste scheduled tribe prevention of atrocities act जो है तो उसके अंदर एक प्रोविजन ये भी डाला गया कि आ, देखो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही क्लियर कर दिया था कि लॉ प्रोटेक्शन तो देता है, प्रोटेक्शन के साथ साथ में लॉ किस चीज के बारे में बात करता है कि ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए। तो वो ये प्रोविजंस डिस्कस कर रहे हैं हम अभी इस टॉपिक में। आप पूरा लॉ तो पढ़ा ही नहीं सकते आपको, ठीक है, अभी तो 8th क्लास में हो आप, तो आपको पॉइंट्स बताए जा रहे हैं कि ये सारे पॉइंट्स जो हैं, ये सारे पॉइंट्स उस लॉ के अंदर हैं। एक ये भी है कि आप जबरन फोर्सफुली जमीन नहीं खरीद सकते हो, जमीन नहीं छुड़ा सकते हो, उनको डिस्प्लेस नहीं कर सकते हो वहां से, ठीक है। अब देखो क्या है, crime against Dalits and tribal women, ये भी रिकॉग्नाइज किया गया इस लॉ के अंदर कि अधिकतर क्या होता है, दलित और ट्राइबल वुमेन के अगेंस्ट में क्राइम होता है। कैसे? तो the act seeks to penalise, मतलब ये क्राइम होता है और एक्ट क्या करने वाला, पेनलाइज करने वाला जो लोग ये क्राइम परफॉर्म करेंगे। The act seeks to penalise anyone who assaults or uses force on any woman belonging to a scheduled caste or scheduled tribe with, uh, with intent to dishonor her, ठीक है। अगर मान लो किसी भी इंसान ने किसी भी Scheduled Caste Scheduled Tribe की महिला को डिसऑनर करने की जरूरत की, ठीक है, डिसऑनर मतलब क्या है, वही कुछ भी हो सकता है, आप किसी को गलत क्यों कह रहे हो, ठीक है, उसको फील हो सकता है ना कि यार मेरी डिग्निटी के साथ में क्या किया जा रहा है, खिलवाड़ किया जा रहा है। आप उसे क्या कर सकते हो, आप उसको किसी तरह से सेक्सुअली असॉल्ट कर सकते हो, फिजिकली असॉल्ट कर सकते हो। तो वो सारी चीजों को क्या किया गया है इस लॉ के अंदर, जो इंसान ये करेगा उसको क्या किया जाएगा, पिनलाइज किया जाएगा। ये सारे प्रोविजंस डाले गए इस लॉ में। आई होप आपको समझ में आया scheduled caste and scheduled tribes prevention of atrocities act जो है, तो इस एक्ट में क्या-क्या चीजें हैं, किस तरह से काम करती है, वो सारी चीजें हमने इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करी है। क्लियर है? तो अब ये यहां तक हमारा चैप्टर आगे बढ़ चुका है। लास्ट टॉपिक्स जो हैं अब उन्हें हम कॉम्प्रिहेंसिवली नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। आई होप चीजें क्लियर है। किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.